पर बात करेंगे M C A men's T twenty inter state का जो यहाँ पर खेला जाएगा, K L versus P E N के बीच मुकाबला खेला जाएगा। के एल की team one sided win करेगी ये सभी को पता है, लेकिन क्या ये पता है के एल की team पहले गेंदबाजी करेगा तो कौन से प्लेयर कम सिलेक्शन वाले पिक करना चाहिए और इनकी team पहले बल्लेबाजी करेगा तो कौन सी प्लेयर को पिक करना चाहिए। तो सारा कुछ देखेंगे, सिर्फ आपको ध्यान से देख लोगे पूरी चीज़ें और बातों को सुन लोगे तो स्मॉल लीग नहीं बल्कि जीएल जो एक नंबर का फर्स्ट प्राइज जो भी दिया गया है वो आप आसानी से विन करने के कागार पे रहोगे। बस छोटा सा आपको काम करना है, वीडियो को तो पूरा देखना है और बाकी थोड़ा सा मेहनत आपको खुद भी करना है, बाकी नब्बे परसेंट तो मैं करूँगा। तो मेरे भाई चलिए इसी उम्मीद के साथ अगर यदि आप इस मुकाबले को खेलना चाहते हो तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है हमारे Teligram channel को आपको ज्वाइन करना, क्योंकि वहाँ पर मिलेगा आपको फाइनल team, जिस team से मैं खुद खेलता हूँ। इनके अलावा जीएल का team, pitch report, playing eleven, यानी कि बेहतर से बेहतर, शानदार से शानदार team बनाने के लिए जितने चीज़ों की आवश्यकता होती है सारा कुछ Teligram channel पे प्रोवाइड करता हूँ। तो आपको ज्वाइन करना किस प्रकार है, एकदम सिंपल है मेरे भाई। हमारा Teligram channel आपको छप्पन पॉइंट सात के सब्सक्राइबर के आसपास दिखेगा, यहीं पे आपको आकर जुड़ जाना है, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल बने हैं तो उनसे आपको बचना है। ओरिजिनल चैनल वीडियो के डिस्क्रिप्शन या फिर कमेंट जो था फर्स्ट कमेंट पे ही पिन किया गया होगा, उनकी सहायता से जुड़ोगे तो ये ओरिजिनल चैनल पे चले आओगे। तो मेरे भाई के एल की team जो है यहाँ पर स्ट्रोंग है, इनको विन करने के चांस है। देखो विकेट कीपिंग सेक्शन में यही बेस्ट होना चाहिए। अब देखो बिलाल अहमद जीएल का ट्रम्प कार्ड होगा, ओपन आया फ्लॉप गया लेकिन आक्रामक बल्लेबाज है। इस सुरेंद्रन जो बड़ा रिस्क लेना चाहते हो तो ले सकते हो, कब और कौन से स्थिति में वो भी हम लोग बात करें, क्योंकि ये ओडीआई का बेस्ट प्लेयर माना जाता है। अहमद फैज को हम लोग पिक करेंगे, अगर यदि इनकी team पहले बल्लेबाजी करेगा तो कैप्टन बीसी का भी बढ़िया चॉइस होगा। सेकेंड गेंदबाजी पर हम लोग इनको ड्रॉ भी कर सकते हैं। भी सिंह कैप्टन बीसी का बढ़िया चॉइस रहेगा, क्यों? क्योंकि ये गेंदबाजी भी करता है। बाकी इनकी गेंदबाजी देखी जाए तो देखो गेंदबाजी पी सिंह को तो पिक करना है, कैप्टन बीसी के बारे में सोचना है। एस इड्रूस को भी पिक करना है, कैप्टन बीसी के बारे में सोचना है। वकारुल्ला विकेट ले गया लेकिन जबरदस्त गेंदबाज है भैया, फास्ट गेंदबाज इतना जबरदस्त करता है कि बड़े बड़े गेंद बल्लेबाज को भी यहाँ पर नतमस्तक कर देता है। सी स्मिथ एक बड़ा ऑलराउंडर है, लेकिन क्या इनको बड़ा मौका मिलेगा, बड़ा सवाल है। बड़ा मौका नहीं मिलेगा तो इसी प्रकार से ये फ्लॉप रहेगा। भी सिंह चार ओवर कर गए, पिटाई पड़ेगी तो इनका ओवर कट के आएगा सी स्मिथ के पास। कि हयात दुरानी थोड़ा लेट आते हैं लेकिन ज़बरदस्त गेंदबाजी करते हैं, ये भी कैप्टन बीसी का बढ़िया चॉइस होगा, क्योंकि सामने का team उतना अनुभव नहीं है जितना होना चाहिए। तो मेरे भाई सामने की team है कैसा, चलिए उनके ऊपर बात करते हैं। इनका जो दो तीन प्लेयर के ऊपर निर्भर करेगा। देखो यहाँ से देखा जाए इस अजीज दोनों चीज़ कर रहा है, कैप्टनसी वॉइस का जीएल का चॉइस रहेगा, वैसे ज़्यादा है नहीं। आर कुमार जीवा, इनका रिकॉर्ड काफ़ी बढ़िया, दो विकेट के साथ साथ बल्लेबाजी भी करता है। सबसे बढ़िया रिकॉर्ड है इनका जी अल बोन्स का, ये काफ़ी कमाल का करियर रिकॉर्ड है। लेकिन मैंने इनका एक जगह देखा था तो बहुत मतलब उतना खास गेंदबाजी रिकॉर्ड नहीं था, लेकिन जिस तरह से इन्होंने गेंदबाजी किया तो इंपॉर्टेंट लग रहा है। आर कुमार राजेंद्रन जो जगह पे रहता है कैच के पॉइंट ये काफ़ी ज़्यादा देते हैं। लास्ट सीजन भी बल्लेबाज आक्रामक है, वैसे पार्ट टाइम गेंदबाजी कर जाता है। बाकी इन दोनों को ट्राई कर सकते। देखो तिल कुमार की बात की है, वैसे पार्ट टाइम गेंदबाजी करते एक ओवर में ले गया, लेकिन इंपॉर्टेंट नहीं है। बल्लेबाजी इस प्रकार से रहा इनका, देख सकते हो। बाकी इनके दो तीन प्लेयर पर निर्भर रहना होगा। तो मेरे भाई ज़्यादा कुछ नहीं देखेंगे, सीधे कॉम्बिनेशन के ऊपर बात करेंगे। लेकिन इससे पहले अगर यदि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि Dream11 से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। इनके अलावा कोई जानकारी लेना हो इंस्टा पे मैसेज करो, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई देता हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। दोस्तों एक टीम मैं ऑलरेडी ये बना के रखा हूँ, किस बेसिस पे, अगर यदि यहाँ पर देखा जाए भी सिंह की टीम पहले बल्लेबाजी करेगा तो हमारा टीम इस प्रकार से यहाँ से हो जाएगा, या फिर मैं एक चेंज यहाँ से और कर सकता हूँ। क्या कर सकता हूँ, चलिए उनके ऊपर हम लोग बात करते हैं। जैसे कि बी अहमद को यहाँ पर पिक किया हूँ, तो देखो अगर यदि सामने की टीम पहले गेंदबाजी कर रहा है, जाहिर सी बात है बीस ओवर तो केएल की टीम खेलेगा ये अच्छे से, लेकिन विकेटें भी देगा। तो ऐसे स्थिति में इनको ड्रॉप करके आप एक बड़ा रिस्क ले सकते हो। सामने वाले टीम का जो गेंदबाज चार ओवर कंप्लीट किया था वो कहाँ गया मेरे भाई, हाँ ये है एन इसहन की बात की जाए तो, तो इनको आप ले सकते हो, एक यहाँ से एक सेफ चॉइस हो जाएगा। बाकी अगर यदि चाहते हो कि दोनों चीज़ हमें करके दे और केएल का टीम का हो तो सी स्मिथ बुरा ऑप्शन नहीं है, ये भी कर सकते हो जब इसकी टीम पहले बल्लेबाजी करेगा। लेकिन जब इनकी टीम पहले गेंदबाजी करेगा तो देखो क्या करना है, एक बड़ा रिस्क लेना चाहोगे, जोर से बोलो सारे लोग, एक बड़ा रिस्क लेना चाहोगे तो एक काम करना मेरे भाई, ये बात कहीं किन्हीं को मत बताना, पता चल गया तो जीएल बंटवारा हो जाएगा। ये फैज़ को यहाँ से ड्रॉप करके बी अहमद को यहाँ पर पिक कर लेंगे, समझ रहे हो ना, ये बात कहीं बोलना नहीं है। अब यहाँ पर देखो एक बहुत बड़ा ट्रम्प कार्ड जीएल का टीम मैं बना रहा हूँ। जब यहाँ पर देखा जाए एक प्लेयर, अब एक प्लेयर यहाँ से मैंने किनको पिक किया, हम्म, ये टीम। अब इस टीम पे अगर यदि आपको लग रहा है कि सी स्मिथ भी गेंदबाजी कर सकता है तो एक काम करना, इन तीनों में से किसी एक के ऊपर बड़ा रिस्क लेकर, खासकर एस अजीज के ऊपर ही रिस्क लोगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। सी स्मिथ को भी पिक कर लेना, मज़ेदार आ जाएगा। या फिर इस सुरेंद्रन को ड्रॉप करके यहाँ पर सी स्मिथ को पिक कर लेना। यहाँ पर समझना है मेरे भाई, बहुत बड़ा रिस्क ले रहे हैं, लेकिन यही रिस्क काम कर जाएगा। अब ये छोटा स्कोर में सिमटेगा तो हो सकता है ओपन से फिनिश हो जाए, या फिर सी स्मिथ को नहीं लोगे तो तीन तक से फिनिश हो जाए, और ए फैज का बल्लेबाजी ना आए तो इसे में आप बच सकते हो। गेंदबाजी करने को उनके चांस ना के बराबर है। अब ऐसी स्थिति में जब भी सिंह की team पहले गेंदबाजी करेगा तो कैप्टन भी सिंह का कितना सारा चॉइस होगा, भी सिंह ज़्यादा बेहतर नहीं हो पाएगा ऐसे में। ऐसे में सबसे बड़ा चॉइस रहेगा मेरे भाई पी सिंह और एस इड्रूस, ये दोनों कैप्टन भी का प्रबल दावेदार हो जाएगा। बाकी वकार उल्लाह भी ठीक ठाक है। ओ हो हो, मैंने एक चीज़ यहाँ पर गलती कर दिया है कि हायत दुरानी किधर गया मेरे भाई, कि हायत दुरानी को तो पिक करना होगा। तभी तो मैं सोच रहा हूँ इतना सटीक कॉम्बिनेशन कैसे बन जाए मेरे भाई। हम्म मेरे भाई ये हो गया सबसे बड़ा फुल रिस्की जीएल team. ये देखो अब यहाँ पर बी अहमद के जगह एस सुरेंद्रन को भी कर सकते हो, वो आपके ऊपर। कैप्टन वीसी का देखो बढ़िया चॉइस कौन होगा, एक दो की हायत दुरानी तीन और एक भी सिंह चार, ये चार ज़बरदस्त होगा। डब्लू उल्ला थोड़ा सा रिस्की चॉइस में भी ये भी आ जाएगा, तो ऐसा आप कर सकते हो। अब ऐसे स्थिति में क्या करो, सी स्मिथ को यहाँ से ड्रॉप कर दो, इनका तीन तक बल्लेबाज ही ले लो, सही रहेगा। ये देखो जीएल का एकदम तगड़ा team बन गया। ये बस इतने लोगों पे कैप्टन वीसी आप घुमा दो, जीएल विन हो जाएगा। लेकिन हाँ, एक विकेट से ज़्यादा इनका आउट नहीं होना चाहिए, तभी ये लॉजिक में तो ये team काफ़ी शानदार होगा। कब? जब गेंदबाजी करेगा इनका team. ऐसी स्थिति में ये team आप बना सकते हो। बाकी यहाँ से कैप्टन भाज की चॉइस देखा जाए कि हाजत कैप्टनसी वीसी मैं यहाँ से दे रहा हूँ। तो मेरे भाई ये team सेव करके रख लो, इसमें जो भी चेंज होगा आपको अपडेट कर दिया जाएगा अपने Telegram channel domestic playing eleven पे। तो आशा करते हैं भगवान की कृपा से हम लोगों का रिजल्ट बेहतर जाए।